हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चैनल पर तो इस वड़ो में हम आपको उताने वाले हैं कि अगर ओपो मुबाइल में एप स्किप्स इस्टोपिंग वाली प्रॉलम आ रही है या एप क्रेस वाली प्रॉलम आ रही है तो कैसे 100% सही करें तो अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो डियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो सबसे पहले आपको मुबाइल के सेटिंग में जाना है सेटिंग में जाने के बाद गाईस आपको आ जाना है थोड़ा नीचे और यहां पर एक सेटिंग हो जनी है जिसका नाम है एप मेन अब आपको उपर की साइड दो या थ्री डॉट का ओप्शन मिलेगा इसपे क्लिक करना है फिर सो सिस्टम या सो ओल एप पे क्लिक करना है सबी एपस यहां पर आ जाएंगे अब आपको सर्च बार में क्लिक करना है और यहां पर लिखना है देखे सिस्टम तो जैसे आप सिस् वेब व्यूव आ जाएगा इसपे किलिक करना है इसका लोगो देख लीजिए फिर आपको स्टोरेज या स्टोरेज का ओप्सन मिलेगा इसपे किलिक करना है फिर आपको क्लियर डेटा और रोके कर देना है फिर गाइस आपको बैक आना है फिर फोर्स इस्टोप पे किलिक करन फिर बैक आ जाना है फिर आपको सर्च बार में फिर से क्लिक करना है और अपकी बार लिखना है लांचर यू लिखेंगे तो आ जाएगा इस पर क्लिक करना है फिर यहाँ पर क्लियर डेटा और ओके कर देना है फिर आपको बैक आना है फिर आपको सर्च बार में क्लिक करना है और लिखना है package PSC के लिखेंगे तो package installer आ जाएगा इस पर क्लिक करना है फिर storage usage पर और इसे भी clear data कर देना है कि इतना करने के बाद guys आपको simply देखिये mobile के home screen पर आना है और setting में जाने के बाद अगर app management नहीं मिला है आपको आप नहीं ढूंड पा रहें याँ पर तो आपको उपर search bar में क्लिक करना है और लिखना है app तो यहाँ पर आपको app list या app management का option मिल जाएगा आप इस पर क्लिक करके चेक करना और यहाँ पर app list या manager मिल जाएगा यहाँ से भी आप कर सकते हैं किये वहीं पर आजाएंगे फिर गाइस इतना सब कुछ करने के बाद अपने mobile को एक बार restart या reboot कर लेना है या switch off करके switch on कर लेना है फिर गाइस आप में जो भी प्रॉलम आ रहे है यह 100% सही हो जाएगा तो आज की रूम बस इतना ये वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थेंक यू